आज हम एक ड्राइ नास्ता बनाएंगे जिसे आप स्टोर कर सकते हैं और सुबह साम चाय के साथ भी ले सकते हैं तो बनाना सुरू करते हैं आचारी मठरी एक कप हमने मेंदा लिया है आदा कब गेहू का आठा टू टेबल स्पून बेशन चने का आठा टू टेबल स्पून केरी का चुंदा यह आचार मीठा रहता है यह मेंगो चुंदा इसे कई लोग घर में बना के रखते हैं अगर आपके पास नहीं है तो यह मार्केट में आसानी से मिल जाता है एक टीस्पून काला तील अगर आपके पास यह नहीं है तो आप सफेग तील भी डाल सकते हैं एक टीस्पून धन्याजीरा पाउडर दो टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर आदे टीस्पून हल्दी पाउडर वनफ 2023 हेंग एक टेबल स्पून तेल मिक्स चर लेंगे मसाला और तेल आटे में बराबर से मिक्स कर लेना है इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डालके आटा गुन लेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी डालके आटा गुनना है आटा नरम नहीं होना चाहिए इसमें हम नमक डालने का तो भूली गए नमक अपने टेस्ट के हिसाब से लेना है मैंने 1 टी स्पुन लिया है बराबर से मेक्स कर लेंगे आटा हमें एकदम कड़क गुनना है चारा सा भी सॉफ्ट नहीं होना चाहिए इसे धकन लगा के 15 से 20 मिनिट रेस्ट देंगे ये 250 एमेल कप का माप से मैंने मेंदा और गेहू का आटा लिया है और आटा गुनने में मैंने 90 एमेल पानी का यूज़ किया है 20 मिनिट हो चुके है एक टी स्पुन तेल डालेंगे आटे को थोड़ा मसल लेंगे एक मिनिट हमने अच्छे से मसल लिया है इसे इसकी एक बड़ी सी लोई तोड़ लेंगे इस तरह से लोई बना लेंगे इस आटे के उपर टकन लगा के रखेंगे नई तर ये ड्राइ हो जाएगा एक बड़ी रोटी बेल लेंगे एक बड़ी रोटी बेल ली है मैंने जितनी हम रोटी बेलते हैं उतनी ही इसकी थिकनेस रखना है इसे फॉक से फ्रिक कर लेंगे मैंने ये कुकी कटर ली है इसे हम इसकी पूरिया कट कर लेंगे आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी वाटी या कुछ भी डबबे का डगण भी आप ले सकते हैं मैंने ये कट कर ली है इसे हम निकाल लेंगे इस तरह से हम करेंगे तो आसान इसे जल्दी से मठरी बन जाएगी और एक-एक पूरी बेलेंगे तो इसमें टाइम भी लगता है इसे हम डीस में ले लेंगे इसी तरह से मठरी को बेल के तयार कर लेंगे मठरी को हमने बेल के रेडी कर लिया है अब इसे फ्राइ करेंगे तेल गरम करने के लिए रख दिया है, थोड़ा सा आठा डाल के देख लेंगे, इस तरह से ये धीरे से उपपर आए, उतना ही तेल हमें गरम चाहिए, तेल अगर ज्यादा गरम हो जाएगा, तो मठरी डालते ही तुरंत लाल हो जाएगी, फ्लेम हमें लो रखनी है, एक साथ में हम ज्यादा मठरी अंदर डाल सकते हैं, मठरी को हमें लो फ्लेम टे ही फ्राई करना है, इस तरह से हम पलट पलट के मठरी को फ्राई कर लेंगे, फ्राई हो गई है, इसे निकाल लेंगे, इस तरह से गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे मठ्री को हमने फ्राई कर लिया है मठ्री रेडी है इसे रूम टेंपरेचर पे ठंडा करके एर टाइट कंटेनर पे भरके आप 15 से 20 दिन तक इसे स्टोर कर सकते हैं झालओे रेडिर शोर मुद्जित ऱन मतलश सकते हैं इस तक क्ईयि नहीं जड़न देए सेंदने एर टाम conflicts